रूट पाँच को संख्या रेखा पर बनाने के लिए हम सबसे पहले स्केल से कितनी भी लंबी लाइन खींच लेंगे, जितना हमारा मन होगा। इसको नापने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये स्केल इतनी लंबी है तो मैंने इतनी लंबी लाइन खींच दी, है ना। तो इसको नापने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने नाप कर नहीं खींचा है। अब इसके बाद, इतना करने के बाद हम इस लाइन पर कहीं भी जीरो ले लेंगे अपने मन से, है ना। हम कहीं भी जीरो मान लेंगे। जैसे मेरा मन हुआ यहाँ पर जीरो लेने का, या यहाँ पर कहीं भी कहीं भी हम जीरो ले लेंगे। तो यहाँ मन हुआ मेरा तो मैंने यहाँ जीरो ले लिया। अब जीरो लेने के बाद जो बाकी संख्याओं की दूरी होगी वो तो बराबर होनी चाहिए, है ना। जब हम जीरो से एक यूनिट लेंगे या एक सेंटीमीटर लेंगे तो वो तो बराबर होनी चाहिए। जितना जीरो से एक होगा उतना एक से दो होनी चाहिए, उतना दो से तीन, तीन से चार, है ना। तो बाकी इसके बाद जो भी संख्या हम इस पर लिखेंगे उन सब की दूरी बराबर होनी चाहिए। अब बराबर दूरी बनाने के लिए जो सबसे अच्छा तरीका है वो हम प्रकार का इस्तेमाल करेंगे, इस कंपास का, है ना। कंपास कहते हैं इसको अंग्रेजी में और हिंदी में प्रकार कहते हैं। तो जब जीरो ले लिया हमने, इसको कितना भी खोल लेंगे अब हम अपने मन से, इतना या इतना, कितना भी हम चाहें कि इसको खोल सकते हैं जितना हमारा मन होगा, जितना हम एक यूनिट मान सकते हैं। अगर इतना मन हुआ मेरा एक यूनिट मानने का, इतना खोल लेंगे, अगर इतना मन हुआ तो इतना खोल लेंगे, है ना, अपने हिसाब से। तो मेरा इतना मन हुआ एक यूनिट मानने का, तो मैंने इतना खोल लिया कंपास को, आ, प्रकार को। तो अब कोई कहेगा कि एक सेंटीमीटर क्यों नहीं ले रहे स्केल से, तो सवाल में हमसे ये नहीं कहा कि रूट पाँच सेंटीमीटर को दर्शाओ, हमसे तो कहा है कि रूट पाँच को दर्शाओ संख्या रेखा पर। तो वो हम किसी भी यूनिट में ले सकते हैं, सेंटीमीटर में लें या मिलीमीटर में लें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये सेंटीमीटर में है या मीटर में है हमें जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये दूरी जो है ना वो सेंटीमीटर में है या मिलीमीटर में है या इंच में है, ये किस यूनिट में है ये हमें जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए हम इसका नाम नहीं देंगे कि ये सेंटीमीटर है या एक सेंटीमीटर है, हम इसे सिर्फ यूनिट बोलेंगे कि ये एक यूनिट है, इसे हमने एक यूनिट माना है। कौन सी यूनिट है ये जानने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जीरो पे हमने रखा और ऐसे निशान लगा दिया, ये एक हो गया, एक यूनिट हो गया, हमने माना है एक यूनिट। हम इसको एक सेंटीमीटर नहीं बोलेंगे क्योंकि हो सकता है सेंटीमीटर इससे कम हो, सेंटीमीटर तो फिक्स हो गया ना, सेंटीमीटर तो जितना दुनिया में सबके लिए बराबर सेंटीमीटर होता है। अगर सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर किसी के लिए इतना है तो सभी के लिए उतना ही होगा। तो हमें वो जानने की ज़रूरत नहीं है कि ये कौन से यूनिट में है, ये मैं बार बार कह रहा हूँ। तो इतने से दूरी को हमने एक यूनिट माना है, अब ये बराबर होनी चाहिए, है ना। तो जीरो से यहाँ पे हमने रख के एक निशान लगाया, एक यूनिट हो गया। फिर यहाँ पे हम रख के एक बार निशान लगाएंगे तो ये फिर एक दो यूनिट हो गया, है ना। जीरो से एक दो, जैसे संख्या रेखा होती है स्केल पे, स्केल बना रहे हैं हम अपने हिसाब से, बस यूनिट का नाम नहीं दिया। फिर एक और लगा दिया, जितना मन हो लगा सकते हैं, आगे की तरफ भी और पीछे की तरफ भी। तो हमें इससे ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, है ना। तो इतना हमने लगा लिया, ये दूरी सब सबके लिए बराबर है। अब सबका नाम रख देते हैं, ये जीरो हो गया, ये हो गया एक, ये हो गया दो और ये तीन। अब इससे ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, इसे थोड़ा सा सजा दिया, इसको ऐसे एरो बना दिया, इधर भी ऐसे एरो बना देंगे, है ना। इसका मतलब है ये लाइन हो गई, हाँ, संख्या रेखा, ठीक है। पीछे की तरफ नहीं बनाए क्योंकि इसकी ज़रूरत ही नहीं है, हमें सिर्फ आगे की ज़रूरत है। रूट पाँच तो एक पॉजिटिव नंबर है, है ना, तो पीछे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, पीछे तो सिर्फ नेगेटिव वाले आते हैं, है ना। अब इसके बाद इतना करने के बाद हमें ये ध्यान रखना है कि रूट पाँच को बनाने के लिए हम लंब कहाँ पे डालेंगे। इसका मतलब है नब्बे डिग्री का कोण, लंब का मतलब है नब्बे डिग्री का कोण, तो वो हम किस पे बनाएं, एक पे बनाएं, दो पे बनाएं या तीन पे बनाएं। ये अक्सर ये कन्फ्यूज़न भी होता है कि हम कहाँ पे नब्बे डिग्री का कोण बनाएं, तो वो हम सीखते हैं अब। तो इसके लिए हमें ये ध्यान रखना है कि चाहे कोई भी रूट हम दर्शाना चाहें, कि कोई भी रूट को बनाना चाहें, रूट दो, रूट तीन, रूट पाँच, रूट छः, रूट सात, कुछ भी, तो उस जो हमारा मकसद होता है ना, मकसद होना चाहिए हमारा कि किसी भी त्रिभुज में अगर एक कोण, कोई सा भी एक कोण, जैसे ये वाला जो है ये नब्बे डिग्री हो जाए, तो इसको हम समकोण त्रिभुज कहते हैं, है ना। क्योंकि ये त्रिभुज क्यों है, क्योंकि इसमें तीन भुजाएं हैं, एक ये, दो और ये तीसरा ये, तीन भुजा मतलब त्रिभुज। और एक कोण नब्बे डिग्री का हो गया, इसका मतलब समकोण त्रिभुज, है ना। एक कोण नब्बे हो गया तो समकोण त्रिभुज। अब नब्बे डिग्री कोण के सामने जो भुजा है ना, नब्बे डिग्री के सामने वाला, इसको हम कहते हैं कर्ण, ऐसे कर्ण कहते हैं इसको। और इसको हम कहते हैं नीचे वाले को आधार ना। घर बनने से पहले सबसे पहले हम आधार बनाते हैं उसका, है ना, तब उसके ऊपर हम एक दीवार फिर दूसरा दीवार ऐसे बनाते जाते हैं तो घर बनता है, तो ये आधार हो गया। इसको कहते हैं लंब, है ना। तो नब्बे डिग्री के सामने वाला कर्ण, जो इधर नीचे वाला आधार, और जो ये जो ये जो जिस पे हमने तीसरा जो बच गया वो लंब हो गया। अब जैसे हमें यहाँ पर रूट पाँच बनाना था, तो हमारा मकसद ये होना चाहिए कि किसी भी तरह से हम कर्ण को रूट पाँच ले आएँ। अगर हमारा कर्ण जो है वो रूट पाँच के बराबर हो गया तो हमारा काम तो हो गया। तो उसके लिए हम आधार कितना लें और लंब कितना लें, ये हमें ध्यान रखना है। तो इस त्रिभुज के बारे में सबसे पहले जिसने बताया था उनका नाम था पाइथागोरस। तो ये पाइथागोरस प्रमेय का नाम सुना होगा, बहुत ही फेमस है। तो उन्होंने ये कहा था कि किसी भी समकोण त्रिभुज में, है ना, ये समकोण त्रिभुज है, किसी भी समकोण त्रिभुज में अगर आप आधार आधार को हम ए से लिख लेते हैं, लंब को एल से और के कर्ण को के से, थोड़ा आसान हो जाएगा। किसी भी समकोण त्रिभुज में अगर आप आधार का वर्ग करो, है ना, और लंब का वर्ग करो और दोनों को जोड़ दो, तो वो जो है ना वो कर्ण के वर्ग के बराबर होता है, ऐसा उन्होंने कहा था। और ये बहुत ही फेमस है। किसी भी समकोण त्रिभुज में आधार का वर्ग करो, लंब का वर्ग करो, दोनों को जोड़ दो तो वो कर्ण के वर्ग के बराबर होता है। तो अब हम आधार क्या लें, लंब क्या लें, जो कर्ण हमारा रूट पाँच आ जाए, ये हमें सोचना है। तो अब जैसे सोचने का सबसे अच्छा तरीका है, जैसे किसी ने कहा होता कि हमें अगर कर्ण जो है रूट दो चाहिए होता, जैसे कि ये समकोण त्रिभुज हुआ है ना, क्योंकि इसका एक कोण नब्बे डिग्री का है इसलिए समकोण त्रिभुज हो गया, ये हमें अगर रूट टू चाहिए तो इसके लिए हम आधार कितना लें और लंब कितना लें, है ना, ए कितना लें, एल कितना लें, जो कर्ण है के है वो रूट टू आ जाए। तो हम जानते हैं कि अगर हम आधार एक लें, है ना, और लंब जो है एक लें तो हमारा कर्ण रूट टू आएगा। कैसे? अगर हम आधार का वर्ग करें, मतलब एक का वर्ग करें, है ना, आधार एक लिया है, एक का वर्ग करें, लंब का वर्ग करें, लंब भी एक लिया है, एक का वर्ग करें, दोनों को जोड़ दें तो एक और एक का वर्ग तो एक होता है, एक का वर्ग एक होता है, दोनों को जोड़ दिया तो कितना आ गया दो। तो जो हमारा जो हमारा कर्ण का वर्ग है वो कि, किसके बराबर आ गया, दो के बराबर। तो कर्ण कितना आ जाएगा यहाँ से, रूट टू के बराबर। ये तो समझ में आ रहा होगा ना, है ना, ये स्क्वायर जब उधर जाता है तो रूट में बदल जाता है। उसी तरीके से यहाँ पे हम आधार कितना लें और लंब कितना लें, ये हमें सोचना है। तो अगर हम आधार दो ले लें, ऐसे चेक कर रहे हैं, तुक्का लगा रहे हैं, आधार अगर हम दो ले लें और लंब भी अगर दो ले लें तो कर्ण कितना आएगा, आधार का वर्ग किया, लंब का वर्ग किया, हम आधार यहाँ पे दो ले रहे हैं और लंब भी हम दो ले रहे हैं, दो का वर्ग दो का वर्ग, दोनों को जोड़ दिया तो दो का वर्ग तो चार होता है, है ना, दो का वर्ग चार होता है, ये तो आठ आ गया, तो कर्ण का वर्ग कितना आ गया आठ, तो यहाँ से कर्ण कितना आ जाएगा रूट आठ। हाँ, ये तो हमें, ये तो गलत हो गया ना, ये तो हमें नहीं चाहिए था, हमें तो रूट पाँच लाना था, तो कुछ और सोचेंगे हम। तो अब ऐसा करते हैं, जो आधार है वो दो लेते हैं, जो लंब है वो एक लेते हैं, एक दो यूनिट ये लिया, एक यूनिट ये लिया। अब करके देखते हैं, तो आधार का वर्ग किया, कर्ण का वर्ग क्या होता है, आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग, मतलब एक का वर्ग, दो का वर्ग चार प्लस एक का वर्ग एक, चार एक पाँच आ गया। कर्ण का वर्ग अगर पाँच आ गया तो ये स्क्वायर उधर जाएगा तो रूट में बदल जाएगा, तो कर्ण आ गया रूट पाँच, मिल गया ना, कर्ण आ गया रूट पाँच। तो कैसे आया, उसके लिए हमने आधार दो यूनिट लिया और जो लंब है वो एक यूनिट लिया, ठीक है। अब वही वहाँ पे लेंगे हम।
तो यहाँ पर जो आधार है वो दो यूनिट लेना है, मतलब ये यहाँ से जीरो से एक, एक यूनिट हुआ और ये एक यूनिट ये हुआ, एक से एक, तो ये दो यूनिट हो गया ना। जीरो से एक, एक से दो, ये पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक दो यूनिट है, तो ये दो यूनिट हो गया, टू यूनिट्स ऐसे लिख देंगे। तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक दो यूनिट हो गया। तो समझ में आ रहा है कैसे हुआ, है ना। इतना एक यूनिट, फिर ये एक यूनिट, एक एक दो यूनिट हो गया। तो आधार हमने दो यूनिट लिया और हमें लंब कितना लेना है, नब्बे डिग्री किसमें बनाएंगे, यहाँ पर, क्योंकि हमें लंब एक यूनिट लेना है। दो पे अब हम लंब डालेंगे। लंब डालने का मतलब है नब्बे डिग्री का कोण बनाना, तो वो हमें यहाँ पे बनाना है। अब हम एक पे नहीं बना सकते, एक पे लंब डाल देंगे तो इसका त्रिभुज छोटा हो जाएगा। इसका मतलब हो गया कि हमने आधार जो है एक यूनिट लिया है, अगर हमने यहाँ पे अगर लंब डाल दिया तो, है ना, जीरो पे नहीं डाल सकते तो, तो लंब कुछ हुआ ही नहीं। तो हमें यहाँ पे लंब नब्बे डिग्री का कोण बनाना पड़ेगा ताकि आधार हमारा दो यूनिट के बराबर हो। यहाँ पे है ना, दो पे बनाएंगे, ठीक है। इसको ऐसे रखा और यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे नब्बे डिग्री पे। ये नब्बे डिग्री ऊपर में है, यहाँ पे हम ऐसे निशान लगा लेंगे। तो ये हमने आधार दो यूनिट लिया है और नब्बे डिग्री का कोण बनाकर उस पर हम एक यूनिट ले लेंगे, ठीक है। अब इन दोनों को हम मिला देंगे इससे, ये जो निशान लगाया था उससे हम मिला दे रहे हैं इसको, ये हमने मिला दिया, ये नब्बे डिग्री का कोण बन गया। इतना काम तो हो गया है ना। इतना करने का मतलब हो गया कि हमने आधार दो यूनिट लिया है और जो लंब भी डाल दिया हमने, और लंब पे हमें एक यूनिट लेनी है, है ना। तो ये तो एक यूनिट खुला ही हुआ था शुरुआत से, हमने जीरो से एक यूनिट मानकर लगाया था निशान, ये उतना ही खुला हुआ है, मैंने बदला नहीं है इसको। तो अब ये यहाँ पर रख कर ऐसे दो पे रखेंगे और हम निशान लगा लेंगे ऊपर की तरफ। ये एक यूनिट हो गया हमारा, एक यूनिट हमने काट लिया इस पर, ये लिख दिया मैंने एक यूनिट। अब दोनों को ज्वाइन कर देंगे, मतलब मिला देंगे दोनों को। अब जब इन दोनों को मिलाएंगे तो त्रिभुज आ जाएगा, है ना। ऐसे जैसे ज्वाइन किया त्रिभुज बन गया। त्रिभुज ही बनाना था, समकोण त्रिभुज। इसमें एक जो एंगल है, जो कोण है, ये नब्बे डिग्री का है, ये नब्बे डिग्री है, है ना। आधार दो यूनिट है और जो लंब है वो एक यूनिट है। ये त्रिभुज बन गया है ना, समकोण त्रिभुज, ठीक है। तो हम यहाँ सीख चुके हैं कि अगर हम आधार दो यूनिट लें, लंब अगर एक यूनिट लें तो कर्ण कितना आता है, रूट पाँच। तो यहाँ से हमारा कर्ण हम क्या लिखेंगे, रूट पाँच। ये हम सीख चुके हैं, अभी हम फिर से एक बार और लिख देंगे अच्छे से। ये रूट पाँच हो गया कर्ण हमारा। अब हमसे ये नहीं कहा है सवाल में कि कर्ण रूट पाँच बनाओ, हमसे तो कहा है कि रूट पाँच को संख्या रेखा पर दिखाओ। तो ये संख्या रेखा तो थोड़ी है, संख्या रेखा तो नीचे है, तो हमें रूट पाँच को इस पे दिखाना है, ना कि ऊपर, है ना। यहाँ पर नहीं छोड़ सकते सवाल को, अभी ख़त्म नहीं हुआ है, मकसद नहीं पूरा हुआ है। तो हमें संख्या रेखा पर रूट पाँच को दिखाना है। तो संख्या रेखा पर दिखाने के लिए हम क्या करेंगे कि रूट पाँच की दूरी को, इतना यहाँ से लेकर यहाँ तक रूट पाँच है, तो इसको हमने नाप लिया प्रकार पे, है ना। इसको खोल के ऐसे अच्छे से नाप लिया, इतना रूट पाँच हो गया।
इसी को पटक देंगे संख्या रेखा पर उठा के। ये रूट पाँच है और इसको हमने ऐसे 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 करके ऐसे गिरा दिया इस पर। ये जहाँ भी कट हुआ है, जहाँ भी काटा है इसने, ये रूट पाँच है, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि जितनी दूरी ये है उतनी दूरी ये है, बराबर है ना। ये रूट पाँच है तो ये भी रूट पाँच है। तो हमें तो संख्या रेखा पर दिखाने को कहा था तो हमने दिखा दिया, ये रूट पाँच हो गया हमारा। अब अगर ये दिमाग में आ रहा है कि रूट पाँच दो से आगे क्यों हुआ, तीन के आगे क्यों नहीं हो गया, या तीन के नज़दीक क्यों नहीं हुआ, इतना इससे इतना पहले कैसे हो गया, तो हम जानते हैं कि रूट चार की जो वैल्यू होती है वो दो के बराबर होती है। रूट चार कितना होता है? दो। जो रूट चार होता है उसकी वैल्यू होती है दो, तो रूट पाँच जो होगा वो दो से तो ज़्यादा ही होगा, टू पॉइंट एक दो तीन ऐसे करके। ये सही नहीं हो सकता, दशमलव के बाद कुछ भी हो सकता है, लेकिन इतना हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दो से ज़्यादा होगा, है ना, दो से ज़्यादा होगा, तो इसीलिए दो के थोड़ा आगे आया है, दो के आसपास है, है ना, दो के थोड़ा बहुत ही नज़दीक है दो के, तो दो से ज़्यादा होना ही चाहिए। तो ये हमारा अंदाज़ा सही है, है ना। तो ये रूट पाँच हमारा हमने दर्शा दिया संख्या रेखा पर। अब परीक्षा में लिखने के लिए एग्ज़ाम में हम इसके लिए क्या कर सकते हैं कि इसको ए मान लिया ताकि और अच्छा लगे, इसको हम बी मान लेते हैं और इस पॉइंट को हम सी मान ले रहे हैं। अब हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे इस त्रिभुज में, है ना। तो अब हम लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी क्या कहाँ है, यहाँ है। ये जो त्रिभुज है ए बी और सी, इसमें हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो वो क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय ये होता है कि आधार का वर्ग करो। पाइथागोरस ने क्या कहा था, आधार का वर्ग करो। आधार क्या है, ए बी, ये हमारा आधार है, तो आधार का वर्ग करो, है ना, और लंब का वर्ग करो। लंब क्या है, बी सी, है ना, बी सी, लंब का वर्ग करो, दोनों को जोड़ दो तो आपको क्या मिलेगा, वो किसके बराबर होगा, कर्ण के। कर्ण क्या है, ए सी, तो ए सी के वर्ग के बराबर होगा, ये कहा था। तो ये थ्योरम पे हमें लगाना है। तो हमारा ए बी क्या है, ए बी है दो यूनिट, दो का वर्ग, प्लस बी सी है हमारा एक यूनिट, है ना। इस त्रिभुज में देखो एक एक यूनिट है, दो का वर्ग चार होता है प्लस एक का वर्ग एक होता है, तो ए सी स्क्वायर क्या कितना आ गया यहाँ से, ए सी स्क्वायर आ गया हमारा पाँच। तो यहाँ से ए सी कितना आ जाएगा, ए सी आ जाएगा रूट पाँच, हो गया। बस इतना सा करना था, ठीक है ना। इतना हम करके दिखा देंगे एग्जाम में, पूरा नंबर मिलेगा।